बोकारो इस्टिल प्लांट में लगातार हाथसे के खबरें आ रही हैं आज एक बार फिर बोकारो इस्टिल प्लांट के ब्लास्ट फरनेस संख्या 2 में लेडल में ब्लास्ट होने से आग लग गई और प्लांट में अफरा तफरी का महौल हो गया इस हादसे के बाद बोकारो इस्टिल प्लांट के संचार प्रमुख मनिकान धान से जब संपर्क किया गया तो उन्होंने सूचना इकठा कर जानकारी देने की बात कही है बता दें कि बोकारो इस्टिल प्लांट में इससे पहले भी लेडल ब्लास्ट हुआ था जिसमें प्लांट को काफी नुकसान उठाना पड़ा था एक ठेका मजदूर के लेडल में गिरने से मौत भी हो चुकी है इस हाथसे में मजदूर का शव तक नहीं मिल पाया था लेडल में गर्म लोहा का लिक्विड रहता है जानकारी के मुताबिक प्लांट में अनुरक्षन में बरती जा रहे ही लापरवाही के कारण इस तरह की घटनाये सामने आ रही है न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगता.in के साथ